हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं इस्टेडी फीट फीजिकल एजुकेशन चैनल दोस्तो आपने सो बेस्ट कोस्टनों का स्रीज लेके आई हूं जो आपके लिए बेरी इंपोर्डन है इस सो कोस्टन सभी के सभी इंपोर्डन है वीडियो को पूरा देखी का अपना स्कोर भी सैट में अपना स्कोर जो आपको कर रहे को प्रें इस सिंपट के स्थ का अभ्यास तक कर रहे हैं निज forward को किसी पिशिकल दीशेशन के किसी बी कंप्रेंट जाओंगा प्रिपरेंच प्रेशन कर रहे हाँ छाओ शाओ उप घृट रहे हो यह इंपी बढ़ अधरों इस एंड प्रिवेश ये अमसे के उससे सभी चीज़े जनल के प्लेलिस्ट में जाईए चेक कीज़े मिल जाएगा तो दोस्तो समय ने स्टनल करती है फिर चलते हैं आज के कोस्टन के तरफ तो दोस्तो कोस्टन है कि फुटवाल के खेल में सरीर के किस अंग में चोट अधिक लगती है तो दोसको इसका सही जबाब है टक है ने में एंकल में फुटवाल खेल में सबसे ज़्यदा चोट लगती है तो एंकल में नेश कोस्टन है कम से कम समय में अपनी दसा यों दिसा प्रभावित रुप से बदलना कौन सी चमता कहलाती है तो दोस्तो कम से कम समय में अपनी दसा और दिसा बदलने को हम कहते हैं चपलता यानि की एजिलिटी नेश्ट है वह चमता जो किसी प्रतिरोध के विरुद या उस पर से कारे करती है तो दोस्तों जहां भी आपको प्रतिरोध के विरुद या भार को हटाने का प्रतिरोध को हटाने का बात आए वहां में सा ताकत होगा यानि शक्ति श्ट्रेंथ नेश्ट है लचकता यानि flexibility किस खिलाड़ी के लिए मूत रूप में आवश्यक होती है तो दोस्तों यहाँ पे सही आफसन है जिमनास्टिक जिमनास्टिक में सभी कोड़ों को अंगों को एक लचक होनी चाहिए तभी वो अच्छे से किलिया कर सकता है नेश्ट है सहन सिल्टा यानि इंडरेल्स को विक्सित करने वाली विधी का नाम बताईए जिसे speed play भी कहा जाता है जैसा कि आप जानते है speed play बोला जाता है fort lake को इससे सहन सिल्टा डेवलप होती है एंड इसकी खोज 1937 में गोष्टा होमलर ने इंडरेल्स डेवलप करने के लिए किया था इसको speed play भी बोला जाता है यह नाट प्रापर प्लानिंग यानि बिना पूरु नियोजित धंग से किया जाता है ने इसका competition विधी वह विधी है जिसमें प्रतियोगी क्या करते हैं कई प्रतियोगीता में भाग लेते हैं जैसे कि दोस्तों इंडरेल्स डेवलप करने के लिए चार विधिया होती हैं continuous, interval, repetition, competition ने इसका किसी अभ्यास के बिना oxygen ग्रहित कर क्रिया रच करना क्या कहलाता है यहाँ पे question है किसी अभ्यास को बिना oxygen ग्रहर किये कोई अभ्यास आप कर रहे हैं बिना oxygen ग्रहर करे क्रिया करना क्या कहलाता है दोस्तों वह कलाता है एनारोबिक ठीक अन एरोबिक क्रिया कलाता है और वही आक्सिजन के साथ क्रिया करना क्या कलाता है एरोबिक आक्सिजन के साथ क्रिया करना क्या कलाता है एरोबिक दोस्तों एरोबिक अन एरोबिक जो आक्सिजन के साथ एरोबिक सब जब आये तो हो इंडरेंस व अउरविक ब्यायम जो है लगू, व्हल ओ, भी किरिया होती है। और आउरविक नहीं करना. ये तो हो गए हापका 22 s function of this तक से तक कति किरियाएं 我 की आरोपिक आकसीज़िंग में कितीया जाएगा और कम समय कि करियाएं और एरोपिक में 2 मिल्डं से जल् istem इतने करियाएं होगी एरोपिक में आ जाएएंगी जैसे की लग अरोपिक곳 के सब स्की स्स van collisions work कि दोस्तों यह मापने के लिए किया जाता है कि दोस्तों कर दोस्तों से है खेल फ्हेले कि लाड़ी को इसिता लिए कि लिए क्या अच्छा लाकिला पर किस पर निर्वा करता है तो दोस्तों जॉएंट पर निर्वा करता है अच्छा लचिला पर किस पर निर्फ़ करता है? जोड पर निर्फ़ करता है नेश्ट है मानो सरी का संतुलन कौन बनाए रखता है दोस्तों तो हाथ, आँख, कला, गला, कान आदी दिया हुआ जैसा कि आपने सही आफ़सन टिक कर दिया हुआ और कानवे इंडोल लिफ नाम का द्रव पार जाता है जो हमारी सरी को संतुलित बनाए रखता है तो कार के दो कारे हैं कार के कौन कौन से सुनना और सरी का संतुलन बनाना नेश्ट कुस्ति का खिलाडी अपने सरी को नीचे जुका कर किस यांत्रकी का कारक का लाब लेता है तो दोस्तों यह लेता है आपका केलरी ये गृत्वा करसर सेंटर अफ गरेविटी का लेता है लाब लेता है क्योंकि जो आधार है जितना ही नीचे रहेगा गृत्वा करसर सीजी पॉइंट उतना संदूलन उतना ही अच्छा रहेगा नियर से जरत्व सुर्वात के नियम कौन से हैं तो जरत्व का नियम दोस्तों दो चीजों पर कान करता है एक तू जरत्व का नियम कहता है नीरा का प्रथम नियम है जरत का नियम दिती तोरा का नियम तृती है आपका क्रियापति की आकरियम जरत का नियम का कहना है कि यदि कोई वस्तू बिरामा वस्था में है तो वह बिरामा वस्था में ही रहेगी और गती वस्था में है तो गती वस्था में ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई वाहबल न लगाया जाए जड़त का नियम के दो फेज है एक गती का जड़त्व एक अराम का जड़त्व तो यहां पर आपका हो जाएगा को और खो दोनु गती का जड़त्व और अराम का जड़त्व को खो दोनु हो जाएगा नेश्ट है निउटन के कितने नियम है तो आप सबको पता है तीन नियम है जड़त का नियम तोरड का नियम क्रिया पतिक्रिया का नियम नेश्ट है जड़त का नियम निउटन का कौन सा नियम है दोस्तो तो प्रथम नियम है इसको लाफ, इनर्षिया, गेलियों का नियम भी कहते हैं नेश्ट है मानो सरी में कितने प्रकार के तल यानि प्लेन पाए जाते हैं दोस्तों तो तीन प्रकार के पाए जाते हैं सेजिटल, फ्रॉंटल, एंड होरिज़न्टल सेजिटल सरी को दायबाय भागो में बारता है और गति इसमें आगे पीछे होती है जैसे फ्लेक्सल एक्स्टेंशन एंड फ्रॉंटल जो है सरी को आगे पीछे बारता है और इसमें गति दायबाय होती है जैसे एब्डक्शन, एडक्शन and horizontal जो है सरी को उपर नीचे बारता है यह सरी में rotatory iron गुरंगती होती है सभी गतियाँ होती है तो इसको circumduction बोलते है नेशा viable यानि external force नेशे कौन परदान करता है तो दोस्तो external force इस option में घरसर यानि की घरसर परदान करता है जैसे कि यह सो आंतरीक बल बल दो प्रकार का होता है आंतरीक बल और वाहे बल जो होता है वो मांस पर इसी द्वरा लगा जाता है और वाहे बल जो है वह घरसर गुर्तवा करसर बल हवा का परतिरोद इस सभी चीज़े वाहे बल है नेश्ट नियूटन का दुसरा नियम कौन सा है तो आप सबको पता है पत्सम नियम जड़तो का नियम और दुसरा नियम तुराड का नियम नेष्ट है न्यूटन के तिसे नियम का उधारण क्या है दोस्तो तो तिसे नियम का उधारण है अभी केंद्रक या अपकेंद्रक बल सेंट्रिपेटर या सेंट्रिफीगल बल यानि कि आप किसी वस्तो पर जितना बल लगाएंगे वो अस तु भी आ पर उतरा ही बल लगाएगा कृया-प्रति क्याकनिया अब ही चैंद्र मतलब केंद्र की ओर बल अब केंद्र मतलब बाहर की ओर बल नेश है बिराम के बिपरित इस्थिति को क्या कहते हैं तो दोस्तों बिराम कोई वस्तों बिरामा उस्था में हैं अगर हम वाइबल लगाएंगे तो गती उस्था में हो जाएगा तो बिराम के बिपरित इस्थिति को हम क्या कहेंगे गती या निमोशन ठीक है हैंड बाल के खेलवे बाल को सीधे अपने खिलाड़ी के पास फेकने के लिए न्यूटन के किस नियम का मुख्य रूप से प्रियोग किया जाता है तो दोस्तों यहाँ पे आपका मोसन यानि गती बदलने की बात हो रही है तो यहाँ पे आपका हो जाएगा दितिय नियम तुरर का नियम या समवीग का नियम नेशर समवीग यानि मुमेंटम का नियम न्यूटन का कौन सा नियम है तो यह है नियूटन का दितिय नियम इसको तुरर का नियम भी कहा जाता है नेशर दोस्तों मानो सरीर को बल प्रदान करता है तो कौन बल प्रदान करता है मान स्पेसी ठीक है मानो सरी में बल सक्ति की बात करें तो मसज़ ही होगा हमें साथ ठीक है नेशा अंति वेक को निन में से किसे से अंकित किया जाता है तो इसको वी से अंकित किया जाता है निष्ण डाइविंग परतियोगिता में इस्प्रिंग बोर्ड से ड्राइं लेने के बाद खिलाड़ी नीचे क्यूं आता है? तो नीचे क्यूं आता है दोस्तों? पृत्री के गृत्वा करसर सकती के करन तो यह सुत्र है? चाल का नेसे समुद्र तल से 2000 फिट उचे मैदान पर निवन में से किस दोड में धावक के प्रदर्शन पर नकरात्म प्रहौब पड़ेगा दोस्तो जैसे जानते हैं आपकी समुद्र से जितना आप उचा चलते जाएंगे वहां पर आक्सिजन ग्रहर करने की आपकी जो आक्सिजन होगी वो कम होता जाएगा तो ऐसे में आपको ज्यादी समय की दोड होती है क्रिया करने में आपको नगरात्म प्रहौब पड़ेगा इसमें आपका हो जाएगा 5000 मीटर दौड नेश्ट है पूलक्स अभ्यास में सरी किस अंग्यों की ताकत की आउसकता हो पड़ती है दोस्तों तो पूलक्स में जैसा कि आप जानते हैं इसमें हमारे हाथ की सक्ति को अच्छा होना चाहिए हाथ की सक्ति की आउसकता होती है नेश्ट नेश्ट में से किस इस पाधा में आते धिक चाल की आउसकता पड़ती है तो दोस्तों यहाँ पे उची कूद गोला फेक भाला फेक तो स्प्रेंट दौड़ा भी सबस्यादा चाल होता है आपका उसको जैसे की 100-200 मीटर दौड़ की यहाँ भी 200 मीटर दौड़ा आपका करेक्ट हो जाएगा नेश्ट अगर फुटवाल की एक टीम पाँच मैचों में क्रमसभ गोल करती है पहले टीम ने 2, दूसरे टीम ने 0, तीसरे ने 4, चौथे ने 3, पांच मैं ने 1 तो इनका आउसत क्या होगा तो इनका आउसत होगा 2, आप निकाल के देख लेज़ेगा नेश्ट है फ्लैक्शन एक्स्टेंशन क्या है दोस्तो फ्लैक्शन एक्स्टेंशन जो है वह जोडों की गती है ठीक है क्या है जोडों की गती है यह आप अपने बाजी को मोड़ते हैं तो यह फ्लैक्शन हो गया अगर आपने अदबाजी को फैलाते हैं तो एक्स्टेंशन हो गया मेश कोशन है एक बेक्ती किस सारी चंता के कारण हाफ मेराथन की दोड़ें पूरा कर लेता है तो दोस्तों दो मिनिट से जादा की किरियारे तो सहनसिल्था में आएंगे ही इतना हाफ मेराथन की बात कर रहा है तो सहनसिल्था आपका हो जाएगा सहनसिल्था के कारण हुआ मराथन दोड़ें दोड़ लेता है इंडिरेंस दिलूप करके नेक्स्ट है डबल डंबल अभ्यास में एक्स्टेंशन गती के दौरान कौन सी मुख्यमान स्पेसी संकुचित होती है तो दोस्तों आप डंबल अभ्यास कर रहे हैं जब एक्स्टेंशन करेंगे उसको फैलाएंगे नीचे के तरफ लाएंगे तो कौन सी मसल से आपकी संकुजित होती है, मुख्य मांसपेसी की काम कर रही है, तो वह होगा आपका ट्राइसेप्स, क्या होगा, ट्राइसेप्स, जैसे की, एगोनिस्ट और एंटागोरिस्ट, दो जादेतर क्लिया होती हैं, फ्लेक्सन एक्स्टेंशन में, जब हम हाथ को करते हैं, मुख्य मांसपेसी काम करते हैं, बाइसेप्स, तो उसे जो मांसपेसी को संकुचित करने में, मुख्य भूमी का अदा करते हैं, उसको हम एगोनिस्ट बोलते हैं, तो जो फ्लेक्सन के समें, मुख्य भूमी का अदा करते हैं, हमारा बाइसेप्स, और जो उसके ब यहां पर एंडर प्रिपीत को आदा कर रही है एंटागोनिस्ट, तो हम कहेंगे उसको इसको इसको क्या हो गया काम कर रहा है यहां पर एंडागोनिस्ट होगया, जैसा कि आफ समझ गए होंगे नेश्ट है शरीर की उचाई मापने के लिए किसी अंद्र का प्रियोग किया जाता है तो दोस्तों उचाई और लंबाई मापने के लिए इस्टेडियो मीटर का प्रियोग किया जाता है एंड इस्पाइरो मीटर का स्वसन छंता फेफ़ो की छंता मापने के लिए weight machine का भार मा अपने के लिए dynometer का सरी की बनाउड मा अपने के लिए dynometer का सरी के शक्ती मे अपने के लिए next show meter का धावा कनी में किस प्रकार की जूते पहनता है दोस्तो के जूते के लगा होता है next is पेट की मानस पेजियों को विक्सित करने के लिए निन मेसे कौन सा अभियास लाब किशी भी खिलाडी के प्रदर्शन सुधार करने के लिए जो विध्या या साधन अपनाय जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं. तो दोस्तों इसको कहते हैं Ergogenic Aids, गलत तरीके से सेवन करना हो जाएगा तो डोपी में आ जाएगा, प्रतिबंधी दवाव का प्रयोग करेगा तो डोपी में आएगा, लेकिन जब उसको सही तरीके से सही चीजों का प्रयोग करके, किसी खिलारी के प्रतिशन में सुधार कर करने की जो विधिया साधन होती है उसे कहते है Ergogenic Aids, यह पांच प्रकार के होते हैं जैसे की Nutrition Aids, यानि की पोसक तत्वर, जैसे कार्भो हाडिन, प्रोटीन, विटामिन, खरेंज, लिवर्ज, यह सब होता है, and Physiological Aids, यानि की उचारे पर अभ्यास करना, यह करना यह सब आपका जूते कैसा होना चाहिए, and उसके जू ड्रेस हो कैसा होना चाहिए, इसे सब सक्रातन प्रोहर डालते हैं, और एक होता आउसधी साथ है, जिसमें आपका बहुत प्रकार के आउसधी हाँ आती है, जैसा की Ergogenic Aids के बारे में जानने के लिए, आप डोपिंग वाले से प्रेलिस में जाए, और उसमें डोपिंग के बारे में, डीठील में जंकाई दिया गया है, और eog benutagenic Aids के इसके बारे में भी डीठील में जंकाई दिया गया है, यहां पर एक को स्चिब्न का एंसध box का अंसर बताऊंगी, जैसे दोस्तों RIECA में R से क्या अतात्पर है, प इसे उपर उठाना यह आपका प्राथमिची किसा के RICE सुत्र है तो यहाँ पर R का मतलब होता है रेस्ट आपका क्या मतलब होता है रेस्ट अब इसमें चेर्ज हो गया है यह RICE के अर्थान पर P RICE हो गया है P R I C E S हो गया है ठीक है पी से मतलब है प्रोटेक्शन यानि बचाओ R से रेस्ट I से बर्ख का परियोग C से कंप्रेजन इंद बाओ डालना E से इलिवेशन यानि की हिदे की उचाई से उपर उठाना यह से हो गया सपोर्ट मोच खिलाली को कहा जाता है मोच दोस्ते इसको इस्प्राइन बूला जाता है यह अक्सर कहां पर होती है लिगामेंस के अतिदिक खिच जाएक ने लिगामेंस कहां पर हरदियों के空 के दो अस्थान mmição को जोड़ने करेक्ट हो जाएगा नेशा, Kricket के खेल में अगर किसी छेत्र रच्छक को गेंद पैस में जोर से लग जाये और गुमबढ हो जाये तो प्राथ्मिक उफ्चार क्या करना चाहिए तो दूस्तों, प्रात्मिक उफ्चार में बर्फ का परियोग करना चाहिए नेश्ट दोस्तों बहुलक यानि मोड किसका माप है तो यह केंदरी प्रवित्ती के माप के अंतरगत आते हैं बहुलक यानि की और आते हैं मेल मिलियन मोड यानि की समयातर माध्यमाधिका और बहुलक और को रिलेशन यानि की सरसंबंद इस अब आते हैं केंदरी प्रवित्त के माप के अंतर गठ्व क्या सही है तो दोस्तों दो क्रिकेर के दो टीमों के एक वर्स के प्रड़ामों के मध्य संबंध निकालने के लिए किस सांखी की का प्रियोग किया जाएगा तो उसमें दोनों में कोर्रिलेशन निकाला जाएगा सांखी की का प्रियोग करेंगे दोस्तों आउसात निकालने के लिए मीन यानिकी समातर माध्य का प्रियोग किया जाता है नेश्च पूर्ध धनात्मक सा संबंध किसे से दसाया जाता है तो प्लस वन से दसाया जाता है यहां किवल वन दिया है यह वन सही हो जाएगा उच्च आपरिती वाले प्रापतांग को क्या कहते हैं दोस्तों उच्च आपरिती आपरिती मतलब दोहराओ तो जिसे उच्च आपरिती वाले प्रापतांग को हम कहते हैं बहुलक क्या कहते हैं बहुलक जैसे की दो एक दो पांच दो पांच दो आठ इसमें कौन बहुलग है आपका तो उचाफूट्र अधर को फेकने के लिए कोन बल देता है तो दोस्तो बल लगाने का काम हमें साहथ मसंच करता है तुमान स्पेसी बल देता है नेश्ट है चोट लगने के पस्चार जो बर्फ का प्रियोग किया जाता है वह किस थेरेपी वीरी के अंतरगत आती है दोस्तों तो आती है क्रायो थेरेपी के अंतरगत नेश्ट है एक गज में कितने मीटर होती है तो दोस्तों यह गजमे 0.914 मीटर होता है नेश्ट इनी से लटक कर करने वाला अभ्यास कौन सा है तो पूसप तो नहीं है जमीन पर आप करते हैं नीचे सीट अप लेटकी करते हैं तो यहां पर क्या है पुल अपस लटक करने वाला क्या है पुल अपस नेश्ट डोपिंग क अद्रगत क्या आता है तो दोस्तों यहां पर डोपिंग के अद्रगत आएगा डिरोटिक्स जो वेट रिडूसिंग दूर्सक बूला जाता है यानि कि अभार को कम करने के लिए डिरोटिक्स का प्रियोग किया जाता है इसमें मुद्र के माध्यान से पानी अत्रिथिक मात्रा में सरी से निकल जाता है और यहां डोपिंग को छुपाने के काम आता है और महिलाओं के मासिक धर्म को समय को चेंज करने का भी काम आता है तो यह सब चीज़े आपको याद रखना है नेशा अरस्तु का संबंध किस्से है तो दोस्तों अरस्तु गति विग्यान के जनक बूले जाते हैं इनका संबंध गति विग्याने की इंसिलोगी से है नेशा खिलाडी दोरते शमय हाथ हो पैरों से कौन सी गति करता है दोस्तों तो वह करता है कोडिये गति देखते होंगे जब चलते हैं तो आपका कोड बढ़ता है या घरता है एकोंका एंगिलर मुमेंट होता है कोडिये गति करता है नेश डोपिंग पर नियंतर रखने वाला अंतराश्य संस्था कौन सी है दोस्तों यह है वाड़ा वर्ल्ड एंटी डोपिंग इजन्सी 10 नॉमबर 1999 को इसका गठन हुआ इसके बरतमान अध्यश है विटोल्ड बांका नेश है हिपो क्रेटर्स को किस सास्त्र का पितामा कहा जाता है तो दोस्तों हिपो क्रेटर्स जो है चिकिस्था सास्त्र के पितामा इनको कहा जाता है सबसे पहले चिकिस्था वेधिकाई हुने ही खोज किया नेश अनिन वे से आंतरिक बल कौन सा है दोस्तों तो आंतरिक बल जो है मानस्पेस ये बल होगा वाहे बल में आपका घर से बल वायू का पतिरोग गुत्वा कर से बल ये सबी चीजें आएंगे नेश कौन सा प्रसिच्चर सांसिलता को बिक्सित करता है तो दोस्तों यहां पर आप देखेंगे कि आईसोमेट्रिक आईसोटूनिक ये स्ट्रेंथ को डिल अप करता है जबकि यहां पर सरकित ट्रेनिंग जो होगा आपका वह स्ट्रेंथ इंडरेंस को डिल अप करता है तो दोस्तो जो R, I, C, E पधती है प्रात्मिक उप्चार की उसी को हम कहते हैं थम्ब रूल क्या कहते हैं थम्ब रूल नेश्ट है सीगना F, D, बटा यान किसका सुत्र है तो यह दोस्तो माध यानि की मीन का सुत्र है नेश्ट दोस्तो सहन सिल्ता को विक्सित करने वाली उस विधी को क्या कहते हैं जिसमें अभ्यास को उच्च तिव्रता तथा पूर्च अत्राल पर किया जाता है तो दोस्तो जैसे कि सहन सिल्ता को विक्सित करने की चार विधिया होती है कौम कौम सी चारविधिया होती है continuous method दुसरा है interval method and तिसरा है repetition method and जो होता है competition method तो repetition method जो होता है उसमें पूर छती पूर शती पूर्ती दिया जाता है यहाँ पे आपका repetition method नहीं दिया है तो आप लिख लिजी ये जाएगा आप देख लिजिए गा यहां फी हो जाएगा ठीक है। आप देख लिजीए गा जैसा भी लिखा गया हो। तो रीपीटेशन मेथद में क्या होता है। उचृति ब 주고 अभ्यास की बेच पूर्ण शति पूर्ति है। पूरा रिकॉवरी दिया जाता है। जब कि अंत्राल इंटर्वल मेथन में क्या होता है कि अधुरी छती पूर्थी रखा जाता था इन बातों को आप ध्यान में रखेगा अधुरी छती पूर्थी बोलेगा तो अंत्राल विजी हो जाएगा इंटर्वल मेथन पूर्थी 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 बोलेगा तो का होता है सेजिटल फ्रांटल हरिजन्टल सेजिटल क्या होता है सरी को दाएं बाएं भागों में बारता है लेकिन गति क्या होता है आगे पीछे होती है यानि फ्लैक्शन नेश्ट सेज़ के स्पीड प्ले विधी से क्या विक्सित किया जाता है आपके , तो सानवाण सिल्था भी किया जाता है नेश्ट सारादि शिच्छा तथा aquellos सेड for the हुई थी 30 की स्थापना हुआ था 1950 में नेश्ट है गामीर महरंजन को प्रहाविद करने वाले कारक कौन से हैं दोस्तों सुविधाम का अभाद धन की कमी राजनीती इस सभी चीजें आपके कारक हैं मार्णजन की अंतरगत क्यार नहीं आता है ँठ खेल-कूध भी आताधा है निवन्द फृतिता भी आ आता है सांस्किति कार्करम भी आ प्रवेज्पधि पजचा मार्णजन के अंत स्धार नहीं आएगा नेश सारीक बलवाली मनरंजन किरिया है तो दोस्तों जैसा कि आप जान रहे हैं सत्रंज, बिलियर्ज, कैरम ये बैट करके मानसिक बलवाली किरिया है जो कि होंकी जो है उस सारीक बलवाली किरिया है सारीक बलवाली मनरंजन किरिया है होंकी नेशा पतंग उनाना किस प्रकार की मनरंजन में आता है दोस्तों तो यहां खेल खूद की अत्रगत आता है नेशा री क्रियेशन सब्दे में यह री का क्या आर्थ है री क्रियेशन री का आर्थ पुना है और क्रियेशन का आर्थ होता है निर्मार करना यानि रिक्रियेशन का अर्थ हुआ पुना हनिर्मार करना यहां पर रिका का अर्थ हो जाएगा पुना हुआ नेशनीन में से समाजिक मनरंजन का कौन सा उदाहरण है तो दोस्तो खेल, कूद, निर्टिय, हस्तकला यह सब तो आपके हर जगों होता है यह समाजिक मनरंजन में आपका हो जाएगा बिदाई समारो नेशनीन दोस्तो खिसा सास्त्र में रगड क्या होता है दोस्तों कहीं ऐसे जगह पे गिर जाना जिसे रगड हो जाए चुट लग जाए तो अचा कि उपरी परत में तो उसे हम कहते हैं एवरेजन क्या कहते हैं एवरेजन नेशन गोला फेक परति हुईता में गोले को दुर्थ अबs फेकने के लिए कितने प्रच्चे पर कोड का प्रियोक किया जाता है दोस्तों तो 45 डिग्री कितने? प्रचहिपर विदी के अनुसार किसी भी चीज को कितना कोड़ पर फ्हेका जाए कि वो आदिक से अधिक दूरी तैर करे तो 45 अन्स पर फ्हेकने से जारे दूरी तैर करती है 90 अन्स के कोड़ पर फ्हेकने से कोई भी दूरी तैर नहीं करती है नेश पेराफीन बात नामक चिकसा विधी में किसका प्रियोग किया जाता है तो दोस्तों पेराफीन बात में मौम का प्रियोग किया जाता है किसका प्रियोग मौम का प्रियोग अब पानी से पानी से चिकसा करने की विधी को हाइड्रो थेरेपी कहा जाता है नेस्ट है लिगामेंट क्या है दोसों लिगामेंट या मुलायम उत्तक है क्या है मुलायम उत्तक है जो दो हडियों को जोड़ों पर जोड़ती है नेस्ट है युक्ति यानि जो टिप्स होता है कब अपनाई जाती है तो आपको ध्यान रखना है युक्ति यानि टिप्स जो है वो खेल के दोरान अपनाई जाती है और इस्ट्रेटरजी यानि योजना जो है खेल के पहले बनाई जाती है दोनों चीजे याद भी रखिएगा नेक्ष है, बैलेस्टिक विधी किस से समंधित हैं. इस्टेटिक, बलेस्टिक, डैनमिक, प्येनक में थाई इस अभी फ्लेक्सिबलेटी यान लचकता को विख्षित करने की विधिया थे. यहाँ पे आपका फ्लेक्सिबलेटी यान लचकता हो जाएगा. next question है मेरावन पर खिलाड़ी को चोट लगने के पस्चात जो इस स्प्री लगाई जाती है उसमें कौन सी गैस भरी होती है तो उसमें मिथेन या इथाइल क्लॉराइड गैस भरा रहता है next है warm up कब किया जाता है तो आप सबको पता है खेल के पहले किया जाता है खेल के बाद क्या cooling down किया जाता है next है सरीय में इलेक्ट्रोलाइड की कमी से मान स्पेसियां अकारने लगती है उसे हम क्या कहते है तो दोस्तों उससे हम कहते है cramp उसे क्या कहते है cramp और इस्प्रें क्या होता है जब लिगामेंट में आते धिक्षी जाओ आ जाता है मोच आ जाता है उसे spring कहते है जब tender मान स्पेसियां जाओ चोट आ जाता है उसे हम कहते है strain नेश्ट है एक ब्यक्ति की एक मिनत में स्वांस दर कितनी होती है तो minimum आपका होता है 12 से 20 बार 12 से 20 बार जब आप कोई अभ्यास करते हैं तो आपका स्वांस दर 40 से 50 बर हो जाता है जब अभ्यस्त हो जाते हैं तो आपका जो स्वांस दर होता है 8 से 10 बर हो जाता है यानि कि जितना धीमा धीमा आप स्वांस लेंगे उतना ही आप स्वांस दमाने जाएंगे उ कोई खेल नहीं है यहां पे सिपक टक्रा एक खेल का नाम है है में नेसा निन में इन से भार से समंधित खेल नहीं है तो यहां पे भार से समंधित खेल कौन disag长chen यहां पर कौन हो जाएगा अब धियान दिजीगा इसमें कोई गल्ती होगा तो इसे कुष्टी जूरू इसा तो भार से समंधित खेल है कवर्डी भी है यहां पर जिमनास्टिक नहीं होगा तो लचकता प्याधायत होता है ने शनिन ये से कौन सा खेल पानी से समंधित नहीं है तो पानी से समंधित यहां पर कौन सा खेल नहीं होगा दुस्तो जैसे कि आपका ट्राइथलान में तीन गेम आते हैं क्रास कंट्री आताराकी फ्रीश्टाइल पंदर सो मिटर एंट चैलेश किलिमीटर आपका साइक्लिंग तो यहां पर पानी का कोई प्रियोग हो नहीं जैसे कि आप जान रहे हैं कि डाइविंग एंड तराकी यह दुनों तो पानी से समंधित खेल हैं लेकिन ट्राइथलान में दोस्तों पानी का प्रियोग हो रहा है क्यों कि पंदर सो मिटर जो फ्रीश्टाइल तराकी है इसमें पानी का प्रियोग हो रहा है यानि कि यहां पर आपसन बचा आपका फोगिंग ठीक है फोगिंग यहां पर आपसन नंबर सी करेट हो जाएगा ठीक है तो यहां पर स नहीं होगा और डाइविंग तराकी ट्राइथलां तीनों में पानी से संबंधित हैं क्योंकि तराकी के तरग आपका 10 किलोमेटर कॉरास कंट्री दोर एंड पंद्रेश्व मिटर फ्रीस्टेल तराकी आता है एंड 40 किलोमेटर साइक्लिंग आता है यह भी याद रखिएगा तो यहां पे आपसने बस सीकरेट हो जाएगा नेश्ट है इस तेथे इसकोप से क्या मापा जाता है दोस्तों तो इस तेथे इसकोप से हाट रेट यानि ही रैदर कुम आपा जाता है नेश्ट है कि उस विग्ञान को क्या कहते हैं जिसका समंद्ध खिलाडियों के बेवहार से होता है तो उसे हम कहते हैं दोस्तों खेल मनों विग्ञान नेश्ट है निन में से किसी बिधी में ठंड़े या गरम पानी का प्रियोग किया जाता है तो उसे वो होता है कंट्राश बाद या सूजन को कम करने के लिए जया देतर प्रियोग होता है नेश्ट क्रिकेट के विकेट की पीच की दिसा क्या होती है दोस्तों तो आप याद रखिएगा कि खोको का मैदान है जो हमेशा पूरफ पस्चियों बना जाता है और सभी मैदान उत्तर दच्चियों बना जाती है तो यहां उत्तर दच्चियों आपका करेक्ट हो जाएग नेश्र दोस्तो इस्ट्रेटरजी यानि योजना कब बनाई जाती है तो यह खेल के पहले बनाई जाती है वहाँ पर युक्ति पूछता तो वहाँ पर टैक्सिस इस्ट्रेजी और टैक्सिज याओं योजना खिल से पहले बनाएंगे थेरैपी नामक सब्द में थेरैपी का क्या आर्थ है थेरैपी उपचार यानि चिकिस्टा नेश्चर गुर्तवा करसर के नियम की खोज किस ने किया था दोस्तों तो न्यूटन ने किया था किस ने किया था न्यूटन ने गति का नियम और गुर्तवा करसर का नियम दोनों का खोज किया था जएसा कि खोकिनी स्लिली डिया हुए घरसर ब नहीं होता है जैसे कि कलिये के चिलगा या चिक्तिपारव का पायरे बता है तो तुराँ घरसर के नर्खने की घरना तुराँ आफ़िसल के गिर जाते हैं आंतरिक बल हमेशा मांस पेसी दोड़ा लगता है ध्यान में रखेगा वाय बल में घरसर बल, हवा का परतिरोत, गुर्टवा करसर बल इस अभी आ जाएंगे आस खाली समय का सदवियोग करने है दो जो क्रिया की जाते हैं वन्हें क्या कहा जाता है दोस्तो तो उसे कहा जाता है मोन रंजर क्रियाएं नेशे दोस्तों सक्ति को बिख्षित करने वाली विधी कौन सी है तो सक्ति को बिख्षित करने वाली विधी यहाँ पे कौन सी है दोस्तों यहाँ पे जो सटल रन है आपका एजिलिटी यहाँ चैपलता को बिख्षित करता है 10 किलो मिटर दौर जो है आपके इन रेंज या निसानसीलता को देलब करता है 100 मिटर दौर जो स्वीट को देलब करता है जबकि आइसो मेट्रिक, आइसो टोनिक, आइसो काइनेटिक जो मेथड है वो आपको इस्ट्रेंट को डिलव करता है तो या पर आइसोमेट्रिक आपका करेक्ट हो जाएगा नेक्स है दोस्तो साहितिक गति विधी में मनरंजन विधी कौन सी है तो साहितिक में आपका निबंध लेखन आ जाएगा ठीक है नेक्स कोश्चन है निन में से कौन मनरंजन के अंतरगत नहीं आता है तो दोस्तों यहाँ पे आपका कौन सा हो जागा जो मनरंजन के अंतरगत नहीं आएगा परिवारिक मनंजन है, बियोसाइक मनंजन है, सरकारी मनंजन है, बस रेल मनंजन के अंतरगत नहीं आएगा नेक्स कोच्चन है, कि लगवग 2,000 फिट उचाई के मैदान पर निम्ने में से किस दोड़ में धावक के प्रदाशन पर नकरात्म प्रहाओ पड़ेगा दोस्तों, जैसे जैसे उचाई पर जाएंगे, वह इस वैसे ऑक्सिजन लेबर कम होता जाएगा, जो आपके इन रेंस दोड़ होंगे, जादे समय की दोड़ होंगे, उसमें आपको नकरात्म प्रहाओ पड़ेगा, प्रदाशन में, ठीक है, यहाँ पर आसन नमबर सी करेट हो जाएगा, दस हजार मीटर दोड़, ने शानिन में से किस दोड़ में सहन सिलता क्या हो सकता पड़ेगी, तो दोस् सो मीटर दोड़, एक सो दस मीटर बाधा दोड़, और चारगुड़े सो मीटर रीले एइस स्प्रिंट दोड़ है, इस सब में आपका स्पीड डेवलप होता है, और अएरोबिक प्रकार की क्रिया हैं, जबकि पांच हजार मीटर की दोड़, इसमें इन रेंज डेवलप हो इनका आउसत क्या होगा, तो इनका आउसत होगा 72, नेक्ट है, किस अभ्यास में हाथों की ताकत की आउसता पड़ती है, तो सीटर समें दोड़ तो यह पेट की स्टेंट इंडरेंस को डेलोप करता है, तो यहां पे आपका पूल अप हो जाएगा, हाथों की ताकत में क्या की निम्न में से किसको एंगित करता है दोस्तों कारभो हाइडिट को सार्ट में हम हम सी एच्चो कहते हैं अरे सेजिटर अच्छ जैसा निम्न में से क्या है तो सेजिटर अच्छ जैसे कि आपका ये यह सरीर है, यह क्या है, आपका सरीर है, आपका यह सरीर है, तो इसको हम बीच यू बीच ऐसे करेंगे, जो दाएं भाई भाग बाट रहा है, तो वर्टिकल है, तो इसको हम कहा कहेंगे, सिर्जिकल अर्च जैसा निन में से कौन है, वर्टिकल अर्च है, ठीक है, तो दोस्तो तो आज के लिए बस इतना ही, यह 100 questions आपके लिए very important है, और आपको वीडियो कैसा लगा मुझे comment में जरूर बताईए, और जो भी doubt होंगे उसरी comment में बताईए, मैं doubt clear करने की पुरी कोशिश करूँगी, तो फॉर्स बार विजित कर रहा हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी, बेल आइकन को प्रेस कर लिजी, जिसे न्यू वीडियो का अब तक पहुचता रहेगा, तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, साथ अब तक के लिए, जय हैं।